जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Atul Tech Bazaar में। दोस्तों लावा मोबाइल ने मोबाइल मार्केट में तो काफी ज्यादा धूम मचा रखी है, बट वेरेबल मार्केट में भी बहुत जल्दी ये धूम मचाने वाला है। रिसेंटली दोस्तों लावा ने प्रो वॉच नाम की एक एमोलेड स्मार्ट वॉच लॉन्च की है और यहाँ पे दोस्तों पिछले कुछ दिन से हम इसे कंटिन्यूसली यूज कर रहे हैं। डीपेस्ट जानकारी आपको इस वॉच के रिगार्डिंग इस वीडियो में मिल जाएगी। वैसे दोस्तों ये मीडिया बॉक्स है और रिटेल बॉक्स अगर आप लोगे तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। वॉच में 1.43 इंच एमोलेड डिस्प्ले मिलता है जो कि 2.4D curved Gorilla Glass 3 protection के साथ में आता है। वैसे मोबाइल में मैंने गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन सुना था, बट वॉच में मैं गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन पहली बार देख रहा हूं और पहली बार ही मैं गोरिल्ला ग्लास 3 वाली वॉच का रिव्यू कर रहा हूं। वैसे दोस्तों ये जो डिस्प्ले है 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है और 600 निट्स ब्राइटनेस को सपोर्ट करता है। डिस्प्ले की क्वालिटी काफी बढ़िया मिल जाती है इस प्राइस सेगमेंट में। Bluetooth Calling और सिंगल चिप सोल्यूशन के साथ में ये वॉच होती है और परफॉर्मेंस के लिए वॉच में रियल टेक चिपसेट का यूज भी किया हुआ है। वैसे वॉच IP68 rating के साथ में आती है, इसमें वर्किंग क्राउन का सपोर्ट मिलता है और मेटल बॉडी का सपोर्ट भी मिल जाता है। सेंसर्स वगैरह जो है वो काफी बढ़िया वर्क करते हैं। तो इतने सारे टॉप नॉच फीचर के साथ में ये वॉच आती है और प्राइसिंग भी यहाँ पे काफी तगड़ी होनी चाहिए। बट आपको पता है कि लावा की जो प्राइसिंग रहती है वो काफी एग्रेसिव रहती है। यहाँ पे दोस्तों इसकी प्राइसिंग एक्चुअल में मुझे अभी तक पता नहीं है, ऑनेस्टली अगर बोलूं दोस्तों हमारे अकॉर्डिंग जो इसकी प्राइस है अंडर थ्री के हो सकती है। अगर इस प्राइसिंग के साथ में ये वॉच आती है तो इतने सारे फीचर के साथ में लावा वॉच जो है वो वॉच इंडस्ट्री में भी काफी तहलका मचा सकती है। वैसे इस प्राइस सेगमेंट में अगर आप कोई वॉच तलाश कर रहे थे तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि डीपेस्ट रिव्यू हम आपके लिए, ऑनेस्ट रिव्यू हम आपके लिए लेके आ गए हैं। टाइम इस टाइम हमने वीडियो में प्रोवाइड कर दिया है, उसका यूज जरूर से करिएगा। चैनल पर नए और सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों इसकी Unboxing कर लेते हैं, देखते हैं बॉक्स में हमें क्या मिलता है। बॉक्स पैकेजिंग कुछ इस तरह से मिलती है, सॉलिड बॉक्स पैकेजिंग दी हुई है। Pro watch by Lava, Corning Gorilla Glass 3 का प्रोटेक्शन भी मिल जाता है और साइड में मेड इन इंडिया लिखा हुआ है। इसके ऊपर यहाँ पे आप प्रो स्पॉट ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, ऐप सपोर्ट मिलता है। बैक साइड में काफ़ी सारे स्पेक्स लिखे हैं प्रो वॉच जैन के। बॉक्स पैकेजिंग आप देख सकते हो फोर ट्रिपल नाइन के, बट इससे कम इसकी प्राइसिंग रखी गई है और वन ईयर रिप्लेसमेंट वारंटी भी इस वॉच में मिल जाती है। क्विकली देख लेते हैं बॉक्स में सबसे पहले क्या मिलता है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे इन्वेलप मिलता है, इसे ओपन करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक मैनुअल बुक है, कार्ड दिया हुआ भी है, बुक नहीं दी हुई है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि किड्स लोग जो है वही यहाँ पे मैनुअल बुक यूज़ करते हैं, जो प्रो है वो कार्ड स्कैन करके स्पेक्स निकाल सकते हैं। काफ़ी यूनिक सा प्रोसेस यहाँ पे लावा की तरफ से किया गया और बहुत सारे स्टिकर्स मिलते हैं। इसके अलावा फास्ट चार्जिंग के लिए एक मैग्नेटिक चार्जिंग केबल भी दिया हुआ है। चलिए फोकस करते हैं वॉच पे। दोस्तों वॉच की जो बिल्ड क्वालिटी है पहली नज़र में आपको प्रीमियम फील होगी। यहाँ पे इसका जो डायल है मेटेलिक डायल है, बट वेट काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट रखा हुआ है और काफ़ी बढ़िया प्रीमियम सा फील होता है। वैसे बैक साइड भी आप देख सकते हो काफ़ी प्रीमियम सा मैट फिनिश डिज़ाइन दिया हुआ है। प्रो वॉच बाय लावा लिखा हुआ है। एमुलेट वॉच है तो पीछे एमुलेट भी लिखा हुआ है और IP68 के साथ में आता है, ये भी यहाँ पे राउंड में लिखा हुआ है। सेंटर में heart rate monitoring, S P O two monitoring जरूरी सेंसर्स मिल जाते हैं बढ़िया क्वालिटी के, और नीचे यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट दिया हुआ है। वैसे यहाँ पे दो बटन दिया हुआ है, नीचे वाला डेडिकेटेड स्पोर्ट बटन है और ऊपर वाला जो बटन है ये दोस्तों वर्किंग क्राउंड और मल्टी फंक्शन बटन है। वॉच 1.43 इंचेस के लार्ज एमुलेट डिस्प्ले के साथ में आती है, जिसमें 2.5D कर्व्ड गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिलता है, जो कि इस प्राइस सेगमेंट में रेयरली ही देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों ये जो वॉच है 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। किसी वॉच के लिए 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट काफ़ी बड़ा रिफ्रेश रेट है और काफ़ी स्मूथली वर्क करता है। देन यहाँ पे 600 निट्स पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट मिल जाता है। ओवरऑल जो ये कॉम्बिनेशन दिया हुआ है ये इस प्राइस सेगमेंट में आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगा। वॉच में जो रेस्ट टू वेकअप वाला फीचर दिया हुआ है ये काफ़ी क्विकली वर्क करता है, काफ़ी क्विकली ये रिस्पॉन्स कर देता है, काफ़ी क्विकली ये वेकअप हो जाता है। इवन आपके रिस्ट का साइज छोटा या बड़ा हो, ये वॉच वेयर करने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। ओवरऑल जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, Display Quality है, ये काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। वॉच में 22 एम एम स्ट्रक्चर डिज़ाइन के साथ में आने वाला सिलिकॉन स्ट्रिप मिलता है, जो कि स्किन फ्रेंडली मटेरियल से बना हुआ है। इसकी क्वालिटी थोड़ी सी यहाँ पे हार्ड है, लेकिन लॉन्ग लास्टिंग यूज़ के लिए काफ़ी बेहतर है। यहाँ पे दोस्तों दोनों तरफ आपको प्रो वॉच की ब्रांडिंग मिल जाती है। स्पेशली ये ब्रांडिंग मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। तो ये लगना चाहिए कि आप ब्रांडेड वॉच यूज़ कर रहे हो। स्ट्रिप की क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। टॉप में जो मल्टीफंक्शन बटन दिया हुआ है ये फंक्शनेबल क्राउन बटन है। दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पे वॉलपेपर चेंज कर सकते हो। 150 प्लस वॉलपेपर का सपोर्ट इसमें मिल जाता है। इवन दोस्तों इस तरह से आप रोटेट करके भी यहाँ पे मेनू को टैप कर सकते हो। इसके अलावा अंदर भी जाके आप यहाँ पे वर्किंग क्राउन का यूज़ कर सकते हो। काफ़ी कन्वीनियंटली ये वर्क करता है और स्मूथनेस के साथ में। इसके अलावा दोस्तों सेकंड जो बटन दिया हुआ है ये डेडिकेटेड स्पोर्ट्स बटन है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं वाया ऐप के थ्रू। यहाँ पे 110 प्लस स्पोर्ट्स मोड का सपोर्ट मिल जाता है। तो क्विकली यूआई के बारे में बात कर लेते हैं। टॉप टू बॉटम स्वाइप करने पे वेरियस मेनू आ जाते हैं। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे आप ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हो। रेस्ट टू वेकअप का ऑप्शन मिलता है। Then do not disturb, find my phone का ऑप्शन मिल जाता है। इसी से आप फ़ोन को फाइंड कर सकते हो। Bluetooth वाला ऑप्शन मिलता है जिसमें कॉल ऑडियो और मीडिया ऑडियो को यहीं से Bluetooth ऑन ऑफ कर सकते हो। बहुत ही कम देखने को मिलता है वॉच में। And bottom to top swipe करने पे यहाँ पे वेरियस नोटिफिकेशन मिल जाते हैं। जैसे अलग अलग ऐप के लिए आप प्रो स्पॉट ऐप से ऑन ऑफ कर सकते हो। वैसे यहाँ से केवल आप रीड कर सकते हो, इसका आंसर नहीं दे सकते। लेफ्ट टू राइट स्वाइप करने पे यहाँ पे वेरियस ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं ऐप से related. Then right to left swipe करने पे यहाँ पे activity, heart rate monitoring, S P O two monitoring, weather और म्यूज़िक का ऑप्शन मिलता है। सेटिंग में देख लेते हैं कौन से कौन से ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहले वॉच फेसेस का ऑप्शन मिलता है, हम पहले ही बता चुके हैं 150 प्लस वॉच फेसेस ऐप से आप सिंक कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको मेनू स्टाइल का ऑप्शन मिलता है, लिस्ट और 9 ग्रिड वाला कुछ इस तरह से आप सेट कर सकते हो। देन यहाँ पे आपको स्क्रीन टाइमिंग, ब्राइटनेस और टाइमिंग वगैरह आप सेट कर सकते हो। एओडी का ऑप्शन मिलता है, डिजिटल जो है वो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है, काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले मिलता है एओडी का, और एनालॉग का कुछ इस तरह से मिलता है। वैसे एओडी यूज़ करने से बैटरी ड्रेन हो सकती है, इसलिए यहाँ पे एओडी टाइमिंग का भी ऑप्शन अवेलेबल है, जिससे आप टाइमिंग वगैरह यहाँ पे सेट करके रख सकते हो। वाइब्रेशन इंटेंसिटी कम ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हो। देन यहाँ पे आपको बैटरी सेक्शन में आप पावर सेविंग मोड भी ऑन करके रख सकते हो, बैटरी अगर कम है तो। देन क्यू आर कोड का ऑप्शन, अबाउट और रिंग टोन सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। अलग अलग सिनेरियो में अलग अलग रिंग टोन यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। देन यहाँ पे रिस्टार्ट, रीसेट और शटडाउन का ऑप्शन मिलता है। मेनू में अगर हम देखें तो सबसे पहले वर्कआउट, वर्कआउट रिकॉर्ड का ऑप्शन मिलता है। देन वॉइस असिस्टेंट वाला फीचर मिलता है, वॉच के थ्रू आप वॉइस कमांड दे सकते हो जो मोबाइल में आप देख सकते हो। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे heart rate monitoring, S P O two monitoring, sleep monitoring and music का ऑप्शन मिलता है। म्यूजिक को यहीं से आप प्ले पॉज कर सकते हो एंड ट्रैक वगैरह भी यहीं से आप चेंज कर सकते हो। देन यहाँ पे आपको वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज का ऑप्शन मिलता है। म्यूज़िक का जो स्पीकर है वो काफ़ी ज़्यादा लाउड है। देन यहाँ पे फ़ोन का ऑप्शन मिलता है, alarm clock off, stop watch, timer, stress monitoring, breathe, weather and flash light का ऑप्शन मिलता है। Messaging, find my phone, camera और गेम का ऑप्शन, ये तीन गेम यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं जैसे टाइम पास के लिए आप यहाँ पे खेल सकते हो। देन यहाँ पे कैलकुलेटर का ऑप्शन मिलता है और काफ़ी बड़ा कैलकुलेटर दिया हुआ है, काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे आप कैलकुलेशन वगैरह कर सकते हो। चलिए बात कर लेते हैं Bluetooth Calling क्वालिटी की। यहाँ पे दोस्तों आपको डायल का ऑप्शन मिलता है, देन कॉन्टैक्ट पर्सन का ऑप्शन मिलता है, कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे सेव कर सकते हो ऐप के थ्रू, कॉल रिकॉर्ड का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे दोस्तों आपको बड़ा सा डायल पैड मिलता है जिसमें काफ़ी कन्वीनियंटली आप डायल कर सकते हो। ये वॉच सिंगल चिपसेट सोल्यूशन के साथ में आती है। हाई एंड परफॉर्मेंस के लिए इसमें रियल टेक चिपसेट यूज़ किया गया है जिससे कनेक्टिविटी स्टेबल रहती है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। वैसे दोस्तों आउटगोइंग के समय कुछ इस तरह से मेनूज आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज आप कर सकते हो, माइक का ऑप्शन, म्यूट का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, देन स्विच का ऑप्शन मिलता है। एंड Bluetooth Calling के लिए जो माइक और स्पीकर प्रोवाइड किया गया है ये काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है, काफ़ी लाउडली यहाँ पे आप सुन सकते हो वॉच के थ्रू। देन दोस्तों यहाँ पे अगर आप इनकमिंग कॉल रिसीव कर रहे हो तो कुछ इस तरह का आपको यूज़र इंटरफेस देखने को मिलता है जो कि काफ़ी बढ़िया है। इवन दोस्तों यहाँ पे आपको क्विक रिप्लाई का भी ऑप्शन मिलता है। सो ओवरऑल दोस्तों इनकमिंग आउटगोइंग कॉल जो भी हो काफ़ी बढ़िया कन्वीनियंटली तरीके से आप नॉइस फ्री कॉलिंग इस वॉच के थ्रू कर सकते हो।
अब बात कर लेते हैं दोस्तों एक्यूरेसी की। उसके लिए हमारे पास में पल्स ऑक्सीमीटर हमने यूज़ किया है। वैसे यहाँ पे हम सबसे पहले हार्ट रेट मॉनिटरिंग कर रहे हैं और इससे पहले आपको बता दें एक्यूरेट हेल्थ पैरामीटर मैनेजमेंट के लिए हाई एक्यूरेसी पीपीजी सेंसर इसमें यूज़ किए गए हैं। सबसे पहले यहाँ हार्ट रेट मॉनिटरिंग हम आपके सामने चेक कर रहे हैं, सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स आसपास ही दोस्तों आप ये देखने को मिलेगा। वॉच में आप देख सकते हो सेवेंटी सिक्स है और सेवेंटी सिक्स आपको पल्स ऑक्सीमीटर में। फाइनल रिजल्ट आप देख सकते हो सेवेंटी टू, सेवेंटी थ्री। तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी पास में है, एक दो डिजिट इधर उधर होता ही है। बढ़िया यहाँ पे हार्ट रेट मॉनिटरिंग हो जाती है। साथ ही में एस पी ओ टू मॉनिटरिंग भी हमने की है और 98 वॉच में आ रहा है और 96 आप पल्स ऑक्सीमीटर में देख सकते हो। वैसे अभी आप देख सकते हो यहाँ पे 99, 97 यहाँ पे पल्स ऑक्सीमीटर में आ गया है, 99 वॉच में टेस्टिंग हो चुकी है और 98 जो है पल्स ऑक्सीमीटर में आ रहा है। एक दो डिजिट इधर उधर होती है बट यहाँ पे काफ़ी एक्यूरेट रिजल्ट हम यहाँ पे बोल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों स्टेप ट्रैकिंग भी हमने इस वॉच के थ्रू काफ़ी हद तक किया है और काफ़ी अच्छे एक्यूरेट रिजल्ट मिले हैं। साथ ही में स्लीप मॉनिटरिंग भी की है और काफ़ी डीप में यहाँ पे स्लीप रिजल्ट मिल जाता है जो कि एक्यूरेट भी हम यहाँ पे बोल सकते हैं। देन यहाँ पे स्ट्रेस मॉनिटरिंग का ऑप्शन मिलता है और ये भी काफ़ी ठीक ठाक आ जाता है। जो सेंसर्स यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं पीपीजी सेंसर्स, ये काफ़ी एक्यूरेट रिजल्ट दे देते हैं। दोस्तों वॉच के एक्स्ट्रा फीचर अनलॉक करने के लिए प्रो स्पॉट ऐप को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा और मोबाइल नंबर ईमेल से इसे बाइंड कर लीजिएगा। होम में आपको सारे वो ऑप्शंस और टास्क मिल जाएंगे जो आपने वॉच में किए हैं। यहाँ पे डिटेल के साथ में ये ऑप्शंस मिल जाते हैं। देन यहाँ पे आप, आपको वॉच फेसेस वाला ऑप्शन मिल जाता है। 150 प्लस वॉच फेसेस आप विद इन ए सेकेंड सिंक कर सकते हो वॉच में। यहाँ पे क्विकली ये हो गया, आप देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों कस्टम वॉच फेसेस भी आप ये प्लस के बटन पर टैप करके मोबाइल से वॉच में कुछ इस तरह से ला सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा इजी और कन्वीनियंट हो जाता है। देन यहाँ पे आपको और भी वेरियस ऑप्शन मिल जाते हैं। माय गोल आप सिलेक्ट कर सकते हो डेली टास्क के लिए। देन यहाँ पे आपको सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, किस ऐप के लिए नोटिफिकेशन ऑन ऑफ करना है यहीं से आप कर सकते हो। अलार्म क्लॉक यहाँ पे सेट कर सकते हो मोबाइल से भी और वॉच से भी। शटर का ऑप्शन मिलता है जिसमें वॉच के थ्रू आप फोटोग्राफ्स क्लिक कर सकते हो। देन यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलता है, 10 कॉन्टैक्ट आप सेव करके रख सकते हो। वेरियस स्पोर्ट्स मोड का ऑप्शन मिलता है जिसे सिंक कर सकते हो मोबाइल में। 110 प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं। देन यहाँ पे अदर के ऑप्शन में ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। इसमें हार्ट रेट मॉनिटरिंग जो कंटिन्यू होता है इसे आप ऑफ करके रख लीजिएगा, इससे बैटरी थोड़ा ज़्यादा ड्रेन होता है। इसके अलावा ये सारे वेदर वाले, सिटी वाले ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। कॉल रिजेक्शन, एसएमएस सेटिंग का ऑप्शन मिलता है एंड फर्मवेयर अपडेट भी आप इस वॉच में पा सकते हो। तो ये सारे फीचर्स हैं दोस्तों जो कि आप एक्स्ट्रा फीचर ऐप के थ्रू अनलॉक कर सकते हो।
अब बात कर लेते हैं दोस्तों बैटरी एंड बैटरी बैकअप की। इस वॉच में 350 फिफ्टी की बड़ी सी बैटरी प्रोवाइड की गई है जो कि फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। ओनली वन आवर के अंदर ये पूरी की पूरी बैटरी चार्ज हो जाती है। स्टैंड बाय टाइमिंग 15 से 20 दिन के पास का मिल जाता है। और अगर दोस्तों यहाँ पे आप नॉर्मल यूज़ इस वॉच का कर रहे हो, Bluetooth Calling वगैरह नहीं कर रहे हो, तो सेवन से एट डेज़ का बैटरी बैकअप इस वॉच से पा सकते हो। बट अगर आप Bluetooth Calling वगैरह कर रहे हो, म्यूज़िक वगैरह सुन रहे हो, तो यहाँ पे दोस्तों दो से तीन दिन का बैटरी बैकअप मिल जाता है। ओवरऑल जो बैटरी बैकअप है काफ़ी ज़्यादा डिसेंट मिल जाता है। वैसे आपको एक सलाह दूँ, ये वॉच को अगर आप चार्ज करोगे तो फाइव वॉट या टेन वॉट के चार्जर से ही चार्ज करिएगा, उससे ज़्यादा नहीं, वॉच में प्रॉब्लम आ सकती है। और अगर आपके पास ये चार्जर नहीं है तो आप इसे पावर बैंक से भी चार्ज कर सकते हो। Watch I P sixty eight waterproof rating के साथ में आती है, तो हमने सोचा चलो इसका वाटर टेस्ट भी करते हैं। काफ़ी सारा वाटर हमने इस पे डाला है और ये एक नॉर्मल टेस्ट है, तो चेक करते हैं दोस्तों। यहाँ पे इसका डिस्प्ले आप देख सकते हो अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। टच रिस्पॉन्स भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया तरीके से हो रहा है, कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। इवन दोस्तों सामने से भी हम दिखा देते हैं, यहाँ पे देख सकते हो वाटर से वेट है और ये जो टच है इसका काफ़ी बढ़िया वर्क कर रहा है। वाटर टेस्ट को तो वो ईजिली तरीके से ये वॉच पास कर जाती है। इस वॉच में आप 1.5 मीटर लगभग 5 फीट तक 30 मिनट तक आप वाटर पे सर्वाइव कर सकते हो, यानी कि स्विम वगैरह भी आप इस वॉच के थ्रू कर सकते हो।
तो ये था दोस्तों रिसेंटली लावा की तरफ से लॉन्च हुई प्रो वॉच का डिटेल डिटेल रिव्यू। और भी कोई जानकारी अगर हमसे मिसिंग हो चुकी हो, एक्स्ट्रा कोई जानकारी आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, जरूर से हम उसका आंसर देंगे। अंडर 3000 दोस्तों काफी बढ़िया पैकेज यहाँ पे लावा ने प्रोवाइड किया है। काफी सारे फीचर्स यहाँ पे एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। एमोलेड डिस्प्ले की क्वालिटी काफी अच्छी है, सेंसर्स की क्वालिटी काफी अच्छी है, सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले मिलता है, 600 निट ब्राइटनेस के साथ में आता है और इवन गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन इस प्राइस सेगमेंट में आपको मिल जाता है, जो कि दूर दूर तक देखने को नहीं मिलेगा। काफी बढ़िया वर्थ वॉच है, मार्केट में इस प्राइस सेगमेंट में भी बहुत सारी वॉच अवेलेबल है, चेकआउट जरूर से करिएगा। बट यहाँ पे दोस्तों अगर कंपेयर इस वॉच से करते हैं तो डेफिनेटली दोस्तों लावा का जो ये प्रोडक्ट है ये उससे काफी ज्यादा आगे निकलेगा। अगर आप इस सेगमेंट में कोई वॉच की तलाश कर रहे थे तो वॉच की तलाश आपकी यहाँ पे पूरी होती है और डेफिनेटली रिकमेंडेबल वॉच है, आप इसके साथ डेफिनेटली जा सकते हैं। लावा की 1 ईयर की वारंटी मिलती है और सर्विस सेंटर भी इंडिया में चारों तरफ फैले हुए हैं, तो कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं जाएगी सर्विस से रिलेटेड। वैसे दोस्तों इस डिवाइस के रिगार्डिंग अगर से कोई डाउट कोई क्वेश्चन है सिंपली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बोलते रहिए, वंदे मातरम।